नमस्कार कीजिए Brajesh Misra का और आप देखना शुरू कर चुके हैं THE DEBATE. बहनों भाइयों, UTTAR PRADESH का मूड क्या है और UTTAR PRADESH की जनता क्या चाहती है? अब जब इलेक्शन कैंपेन को आज की तिथि से नोट कर लीजिए, महज 100 दिन बचे हैं, 100 डेज, और इसी में सारी कैंपेन भी होनी है, इसी में मतदान भी होना है और उसके बाद परिणाम भी आने हैं। तो UTTAR PRADESH की जनता क्या चाहती है, किसकी सरकार बनाना चाहती है और उसका मूड क्या है, आज हम इस विषय पर चर्चा करने वाले हैं। बहनों भाइयों, अब जब UTTAR PRADESH में चुनाव को महज 100 दिन का वक्त बचा हो, 100 डेज, जिसमें इलेक्शन कैंपेन भी प्लान की जानी है और पूरी इलेक्शन कैंपेन इन 100 दिनों के भीतर होनी है, यानी अब UTTAR PRADESH के चुनाव को खत्म होने में भी इलेक्शन कैंपेन महज 100 दिन बचे हैं। आज से काउंटडाउन मीटर लगा लीजिए आप लोग, 100 डेज। इन 100 दिनों के भीतर UTTAR PRADESH की अगले 5 साल की नई राजनीतिक इबारत बहनों भाइयों लिख दी जाएगी। जनता क्या चाहती है इसका निर्णय हो जाने वाला है। कौन सी पॉलिटिकल पार्टी को UTTAR PRADESH की सत्ता, UTTAR PRADESH की ये 24 करोड़ जनता सौंपने जा रही है, इसका निर्णय अगले 100 दिन के भीतर होने जा रहा है। तो क्या चाहती है UTTAR PRADESH की जनता और इसका मूड क्या है और किन मुद्दों के आधार पर UTTAR PRADESH के लोग अपनी सरकार का गठन करेंगे, क्योंकि UTTAR PRADESH का 22 का चुनाव तय करेगा 24 में देश की सत्ता पर हुकूमत कौन करने वाला है। इसलिए कहता हूं कि 22 का चुनाव किसी एक राज्य का चुनाव नहीं है, सिर्फ UTTAR PRADESH का चुनाव नहीं है। बहनों भाइयों, इसको इस दृष्टिकोण से देखिए और समझिए कि यह देश का चुनाव है, यह राष्ट्रीय चुनाव है और यह चुनाव तय करेगा कि इस प्रदेश में और देश में की राजनीति में कौन पार्टी आगे बढ़ रही है। इसलिए जब मैं ये कहता हूं कि UTTAR PRADESH का चुनाव किसी राज्य का चुनाव नहीं होता, बहनों भाइयों, 403 असेंबली सीट वाला भारत का सबसे बड़ा सूबा, यहां जो पार्टी सत्ता में आती है वो दिल्ली में जाने का ख्वाब देखती है और UTTAR PRADESH के मुख्यमंत्रियों ने हमेशा दिल्ली को चुनौती दी है। कोई भी यहां के तख्त पे बैठा रहा हो, निशाना उसका हमेशा दिल्ली रहा है। इतना ताकतवर राजनीतिक हमारा सूबा है। तो इस बार 2022 में UTTAR PRADESH क्या चाहता है, मूड क्या है, जनता के मन में क्या चल रहा है, पब्लिक की ओपिनियन क्या है, क्या वर्तमान भारतीय जनता पार्टी की सरकार वापस आएगी या फिर अखिलेश यादव अपनी सत्ता वापस छीनने में BJP से कामयाब होंगे? MAYAWATI, CONGRESS, आम आदमी पार्टी और दूसरे दल कहां टिकेंगे, कहां मौजूद हैं इस वक्त जमीन पर, धरातल पर इस वक्त ये बाकी पार्टियां कहां पर खड़ी हुई हैं? और उससे भी बड़ा प्रश्न, क्या UTTAR PRADESH में इस बार दो ध्रुवीय व्यवस्था राजनीतिक तौर पर काम कर रही है? एक जो भारतीय जनता पार्टी का गठबंधन है, दो जो समाजवादी पार्टी का गठबंधन है। तो ऐसे में बहुजन समाज पार्टी, CONGRESS, आम आदमी पार्टी और दूसरे वो दल जो अभी किसी अलायंस का पार्ट नहीं है, इनका क्या राजनीतिक भविष्य UTTAR PRADESH के भीतर आप देखते हैं? क्या पश्चिम बंगाल के पैटर्न पर UTTAR PRADESH में चुनाव होने जा रहा है, या फिर UTTAR PRADESH अपने परंपरागत तरीके से चुनाव लड़ेगा जैसा कि वो लड़ता आया है? लेकिन बहनों भाइयों, ये वही प्रदेश है जो 2007 से पहले इस बात के लिए अभिशप्त था कि यहां लूली लंगड़ी गूंगी बहरी सरकारों का दौर था, अस्थिर सरकारों का दौर था, किसी को बहुमत नहीं मिलता था, तीस तीस चालीस चालीस दल मिलकर सरकारें चलाते थे। आज वो प्रदेश 2007 के बाद बदल चुका है, जिसको देता है पूरा बहुमत देता है और जिसको छीनता है उसको पैदल कर देता है, खड़े होने लायक सीट भी नहीं देता। इस बार क्या होने जा रहा है, जनता के मन में क्या चल रहा है? इस बार सबके चेहरे क्यों उड़े हुए हैं, फक पड़े हुए हैं, कोई भांप नहीं पा रहा कि होने क्या वाला है। क्या कोई चमत्कार, क्या कोई अंडर करंट है किसी के लिए, या फिर BJP की सत्ता में वापसी होगी? लेकिन इसमें एक बात सच है और जो दिख रही है जमीन के भीतर, कि मामला BJP गठबंधन बनाम समाजवादी पार्टी के गठबंधन के बीच UTTAR PRADESH का चुनाव धीरे धीरे सिमट रहा है, कंसोलिडेट हो रहा है। इस पर कोई दो राय नहीं है, इस पर सब लोग आप भी सहमत होंगे, अधिकांश हमारे दर्शक भी इस बात पर सहमत होंगे। तो मुद्दे क्या हैं इस बार UTTAR PRADESH में? मुद्दा है महंगाई, मुद्दा है बेरोजगारी, मुद्दा है कानून व्यवस्था, मुद्दा है किसान, मुद्दा है कि जॉब्स कितनी मिले, कोरोना के बाद के आर्थिक हालात और उस दौरान की त्रासदी, ये भी मुद्दा है। तो भारतीय जनता पार्टी के पास इस बार बताने के लिए क्या है और समाजवादी पार्टी किन मुद्दों के आधार पर UTTAR PRADESH में चुनाव में जाने वाली है? आपने देखा होगा कि इन दिनों पश्चिम छोड़कर सारी पॉलिटिकल पार्टी पूरब की ओर दौड़ पड़ी है। पूरब में एक अजीब सा अंडर करंट चल रहा है। पूरब ने अपनी सोच और विचार में बड़ा, बड़ा परिवर्तन लाया है। आप दो सभाएं हुई, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का उद्घाटन।
और उसके बाद कल अखिलेश यादव का 16 घंटे उसी पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पर रथ यात्रा निकालना, ये दोनों पार्टियों का बहनों भाइयों बड़ा शक्ति प्रदर्शन था। और शायद यही कारण है कि मैं कह, मैं कह पा रहा हूं और आप भी समझ पा रहे हैं कि पूरा चुनाव BJP गठबंधन बनाम समाजवादी पार्टी गठबंधन के बीच सिमट रहा है। तो ऐसे में BSP जो पूर्वांचल में एक बड़ी स्टेक होल्डर है, पूर्वांचल के चुनाव में BSP के पास 20 परसेंट से ज़्यादा का वोट शेयर हमेशा रहा है, उसकी खामोशी का कारण क्या है और जनता BSP के बारे में क्या धारणा रखती है? CONGRESS से प्रियंका गांधी मेहनत बहुत कर रही है, लेकिन क्या वो मेहनत कामयाब होगी, सीटों में तब्दील होगी, वोट शेयर बढ़ेगा? क्या वो BJP या समाजवादी पार्टी से लड़ती हुई दिख रही है? और क्या वो UTTAR PRADEsh की राजनीति में कोई विकल्प बनने की स्थिति में है? ये कुछ मसले हैं जो अगले सौ दिनों के भीतर इनको आप उतार चढ़ाव ऐसे ऐसे देखते रहेंगे, क्योंकि पूरा UTTAR PRADEsh का चुनाव इसी इर्द गिर्द में बहनों भाइयों घूमने वाला है, जिसका जिक्र मैंने अभी आपसे किया है। आज भारतीय जनता पार्टी ने अखिलेश यादव की रैली के बाद अब UTTAR PRADEsh को बेहद गंभीरता से लिया है। अपने सबसे ताकतवर, सबसे क्षमतावान और सबसे मेहनती नेताओं की पूरी फ्लीट उतार दी है। और शायद पहली बार हो रहा होगा कि बड़े बड़े दिग्गज नेताओं को क्षेत्र अलाट हुए हैं, जैसे अमित शाह ब्रज क्षेत्र और पश्चिम क्षेत्र के प्रभारी होंगे, पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा कानपुर क्षेत्र और अवध क्षेत्र के प्रभारी होंगे, राजनाथ सिंह के पास काशी और पूर्वांचल का हिस्सा होगा, गोरख प्रांत जिसको कहते हैं। तो आप समझें कि इतने बड़े बड़े नेताओं को BJP ने अभी से उतार दिया है। तो आप मसले की गंभीरता को समझें कि UTTAR PRADEsh का चुनाव बाकी प्रदेश जैसा नहीं है, क्योंकि यहां विपक्ष भी कमजोर नहीं है और यहां भारतीय जनता पार्टी के लिए राह उतनी आसान नहीं है जितना दूसरे राज्यों में रही है। इसलिए मुकाबला बहुत टफ, बहुत मजबूत और बहुत ही ताकतवर तरीके से होने जा रहा है। इसलिए अगला सौ दिन सीट बेल्ट बांध के रखिए, डेली टीवी देखिए और डेली सोशल मीडिया पर भी नजर रखिए। कुछ बयान सुनिए आप।
के बाद से लगातार उपेक्षा हुई। उस पूर्वी UTTAR PRADEsh को विकास की एक नई जीवन रेखा के रूप में स्थापित करने की दिशा में किए जाने वाले प्रयास का हिस्सा होगा।
घोषणा पत्र भी, घोषणा पत्र मेरा क्या होगा वह भी कमेटी बना दी गई है और नीचे तक लोग जाएंगे। सबसे अच्छा है कि नीचे तक जाएंगे, इस पर विधिवत चर्चा करेंगे और गांव-गांव स्तर का लोगों का सुझाव लेकर एक विराट स्वरूप उसको दिया जाएगा।
जो सपना देखा था समाजवादियों ने, जिस रूप में सपना पूरा होना चाहिए था, भारतीय जनता पार्टी की सरकार में उस तरीके का सपना पूरा नहीं हुआ।
तो आज की इस राजनीतिक चर्चा में मेरे साथ भारतीय जनता पार्टी पार्टी से आनंद दुबे, असीम।